Hello everyone, this is Amit Chaturvedi and I welcome all of you in versatilebrains. दोस्तों अभी हम Spoken English classes से बात कर रहे हैं और ये जो हमारी सीरीज़ चल रही है कंप्लीट Grammar कोर्स की सीरीज़ है और ये कंप्लीट Grammar कोर्स की सीरीज़ जो है वो आपको कंपटीशन एग्जाम में तो मदद करेगी ही, साथ ही साथ आपकी Spoken English को और ज़्यादा कलरफुल और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देगी। तो दोस्तों पहला जो चैप्टर हम यहाँ Grammar कोर्स में डिस्कस कर रहे हैं वो है मॉडल, और इस मॉडल के ऊपर हम ऑलरेडी नौ वीडियोस डिस्कस कर चुके हैं, ये उसी का दसवां पार्ट है, ठीक है। और ये जो दसवां पार्ट है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं अगला मॉडल जो हम डिस्कस कर रहे थे पिछले वीडियो में, दो और तीन शब्द वाले मॉडल। तो इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं is about to, am about to और Are about to के ऊपर कि ये मॉडल जो है इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, इसको हम सेंटेंसेस में इस्तेमाल क्या कैसे करते हैं, कहाँ करते हैं। तो दोस्तों ये है मेन हमारे चार मोटिव्स जिनको लेके हम ये सीरीज़ चला रहे हैं। वो है कि आपकी Grammar के ऊपर अच्छी कमांड बन जाएगी, आप Grammar के अच्छे रूल्स सीख जाएंगे, आपकी स्पीकिंग इंप्रूव हो जाएगी और साथ ही साथ आप कंपटीशन एग्जाम के लिए एकदम अच्छे से प्रिपेयर हो जाएंगे। तो दोस्तों ये हमारे चार मेन मोटिव हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये आज का हमारा मॉडल है, इसका हिंदी मीनिंग होता है नहीं वाला है। तो चाहे हम कहें Is about to, ये पूरा एक ही है, या फिर हम कहें Am about to, या फिर हम बोलें Are about to, इन तीनों का एक ही मतलब होता है, ने वाला है हिंदी में। तो अगर किसी भी सेंटेंस सेंटेंस के लास्ट में ने वाला है आता है तो आप इन तीनों में से कोई एक को यूज़ करते हो, या तो आप लगाते हो Is about to, या फिर आप लगाते हो Am about to, या फिर आप लगाते हो Are about to. इन तीनों में से आपको एक ही को इस्तेमाल करना है। अब लेकिन कब आपको कौन सा ये मॉडल इस्तेमाल करना है वो डिपेंड करेगा सेंटेंस में सब्जेक्ट के ऊपर। अगर सब्जेक्ट की जगह ही, शी या फिर नेम लिखा हुआ है तो आप मॉडल की जगह Is about to लगाएंगे। अगर सब्जेक्ट की जगह आई लिखा हुआ है यानी कि मैं, तो आप लगाएंगे Am about to. और अगर आप सब्जेक्ट की जगह देख रहे हैं you, we या फिर दे लिखा हुआ है यानी तुम, हम या फिर वे, तो आप लगाओगे Are about to. अब दोस्तों इनमें एक और चीज़ हमें याद रखनी है, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि जब भी हमारे मॉडल में दो या तीन शब्द होते हैं तो हम उन्हें दो पार्ट्स में तोड़ देते हैं। तो is am are जो है वो आप पहले शब्द की जगह यूज़ करोगे और ये जो about to, about to, about to लिखा हुआ है ये आप बचे हुए भाग की जगह यूज़ करोगे। तो दोस्तों पॉजिटिव सेंटेंस में तो ये तीनों एक साथ में ही लगेंगे, लेकिन नेगेटिव सेंटेंस में आप याद रखना is, am और आर के बाद आप नॉट लगाओगे, यानी कि यहाँ पे नॉट आएगा, उसके बाद आप यूज़ करोगे about to. अगर सेंटेंस यस नो क्वेश्चन होगा जिसके शुरू में होता है क्या, तो आप is am are को शुरू में लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पे आप लगाओगे सब्जेक्ट और उसके बाद आप लिखोगे about to. तो ऐसे करके हमें इस मॉडल को यूज़ करना है। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल समझ लेते हैं ताकि आपको ये और अच्छे से समझ में आ सके। तो दोस्तों पहला जो हमारा एग्जाम्पल है वो है तुम अगले महीने कहाँ जाने वाले हो। ये सेंटेंस में जैसे ही आप कहाँ देखें तो आप समझ जाएं कि ये डब्ल्यू एच फर्स्ट सेंटेंस है और इसमें सब्जेक्ट है तुम, और तुम के साथ हमें लगाना है are about to. जैसा कि आप देख रहे हैं ये यू के साथ हम are about to लगाएंगे। तो इस सेंटेंस में सबसे शुरू में हम लिखेंगे वेयर, क्योंकि ये डब्ल्यू एच फर्स्ट सेंटेंस है। उसके बाद आप मॉडल का पहला शब्द लिखोगे आर, फिर आप लगाओगे यू जो सब्जेक्ट है, सॉरी, और फिर उसके बाद हम लिखेंगे about to यानी मॉडल का बचा हुआ भाग। फिर उसके बाद हमें लिखनी है मेन वर्ब और फिर लिखना है टाइम सबसे लास्ट में नेक्स्ट मंथ। आप चाहें तो ये ऑन को हटा भी सकते हैं। तो तुम अगले महीने कहाँ जाने वाले हो, ये सेंटेंस होगा where are you about to go next month. फिर अगला सेंटेंस देखिए, क्या हम क्या हम मंदिर में कल कंबल बांटने वाले हैं। देखिए इस सेंटेंस के सबसे शुरू में क्या लिखा है, यानी आपको ये यस नो सेंटेंस के स्ट्रक्चर से बनाना है। दूसरी चीज़ इसमें आप याद रखिए कि इसमें हम लिखा हुआ है तो मॉडल की जगह लगेगा आर। तो आपने सबसे शुरू में लिखा है आर, फिर उसके बाद आपने लगाया सब्जेक्ट और फिर हमने लिखा है about to. अगर आपको ये स्ट्रक्चर समझ में नहीं आ रहे हैं तो आप इसके जस्ट पीछे वाला वीडियो यानी चैप्टर आई थिंक नाइन है, आ, उसको आप देख सकते हैं। आ, उसमें ये सारे स्ट्रक्चर्स हमने डिस्कस किए हैं। तो आर we about to, फिर बांटने को हम बोलेंगे डिस्ट्रीब्यूट, फिर लिखेंगे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ब्लैंकेट, नेक्स्ट है प्लेस इन टेम्पल और लास्ट में टुमारो यानी टाइम यानी कल। तो क्या हम मंदिर में कल कंबल बांटने वाले हैं, तो ये बनेगा are we about to distribute blankets in temple tomorrow. Next देखिए वे कौन सी फिल्म अगले साल साइन करने वाले हैं। तो ये कौन सी को आप देख के समझ जाइए कि W H first sorry W H second structure है, तो हम सबसे शुरू में लिखेंगे डब्ल्यू एच सेकेंड वर्ड, फिर उसके बाद हम लगाएंगे फिल्म जो है नाउन, तो ये हमने लिख दिया फिल्म। फिर उसके बाद हमें लिखना है मॉडल का पहला शब्द, तो ये डिपेंड करेगा कि आपको is about to लगाना है कि am about to लगाना है या are about to लगाना है सब्जेक्ट के ऊपर। सब्जेक्ट की जगह दे लिखा हुआ है तो हम यहाँ पे are they about to कर देंगे। फिर उसके बाद मेन वर्ब आएगी, साइन करने को English में साइन ही कहते हैं, और नेक्स्ट ईयर है टाइम, तो ये हमने लास्ट में लिख दिया। तो वे कौन सी फिल्म अगले साल साइन करने वाले हैं, तो which film are they about to sign next year. चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है तुम कितने डायलॉग्स आज याद करने वाले हो, तो ये कितने को हमने शुरू में लिखा how many, फिर डायलॉग्स आ गया नाउन, तुम सब्जेक्ट है इसलिए हमने आर लिखा है, फिर लगाया सब्जेक्ट, उसके बाद लिखा है about to, फिर आएगी मेन वर्ब लर्न यानी याद करना, और लास्ट में टाइम टुडे। तो तुम कितने डायलॉग्स आज याद करने वाले हो, तो how many dialogues are you about to learn today.
और लास्ट एग्जाम्पल हमारा है, हम दिवाली पर किसका घर साफ करने वाले हैं, तो ये किसका देखिए डब्ल्यू एस सेकेंड है और घर है नाउन, तो हमने हुज हाउस सबसे स्टार्टिंग में लिखा है। फिर इसमें आप देखिए हम सब्जेक्ट है इसलिए हम आर about to लगाएंगे, तो हमने पहला शब्द लिखा है आर, फिर हमने लगाया है हम के लिए वी, और उसके बाद हमने लिखा है बचा हुआ भाग about to, फिर हम लिखेंगे मेन वर्ब साफ करना यानी होता है क्लीन, और ऑन दिवाली ये टाइम है, तो whose house are we about to clean on Diwali. तो दोस्तों ये थे is about to, am about to और आर about to के एग्जाम्पल। आई होप कि आपको ये मॉडल भी समझ में आ गया होगा। इसके बाद रह जाएंगे हमारे तीन और मॉडल्स जिन्हें हम अगले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। आई होप कि ये वीडियोस आपको हेल्पफुल लग रहे होंगे। अ, अगर आप कुछ कहना या पूछना या बताना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक पे इस यूज़र नेम के साथ सर्च करके भी मैसेज भेज सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप किस, आप इस वीडियो में और क्या इम्प्रूवमेंट चाहते हैं वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो अभी अपन मिलेंगे इसी, अ, वीडियो सीरीज़ के अगले चैप्टर में। तब तक के लिए बाय बाय।